Hello students, hope you guys are doing well. आज हम इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर लेके आए हैं। इसमें हम डिस्कस करेंगे हमारे पास पहले है फैक्टर्स अफेक्टिंग स्प्लिटिंग एनर्जी। हमारे पास जो हमारे पास CFSE की वैल्यू आई थी वो हमारे पास किस किस फैक्टर्स पे क्या करती है, डिपेंड करेगा उसका मैग्नीट्यूड। तो पहला पॉइंट हमारे पास यहाँ पे बेसिक सा आता है ऑक्सीडेशन स्टेट। हमारे पास जैसे मैंने केस बोल दिया, एक में आपके मान लो आपके पास आ रहा है एफ ई टू प्लस, एक में मान लो आपके पास आ गया एफ ई थ्री प्लस। तो जहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा आएगी उसके हमारे पास क्या आएगी, डेल्टा की वैल्यू हमारे पास CFSE की वैल्यू भी क्या आएगी, ज़्यादा। तो पहला केस हमारे पास क्या है, higher the oxidation state of the metal ion, उतना ही हमारे पास क्या हो जाएगी, डेल्टा की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। दूसरा पॉइंट हमारे पास डिपेंड करता है नेचर ऑफ मेटल आयन पे। मेटल आयन हमारे पास कहाँ से बिलोंग करता है, थ्री डी सीरीज से बिलोंग करता है, फोर डी से बिलोंग करता है या फाइव डी से बिलोंग करता है। तो जैसे हम मूव करेंगे थ्री डी से फोर डी या फोर डी से फाइव डी, मतलब हम कहाँ जा रहे हैं, डाउन द ग्रुप जा रहे हैं, तो वहाँ पे हमारे पास क्या होगी, जो वैल्यू ऑफ डेल्टा है वो इंक्रीज़ करती जाएगी। अगर डेल्टा की वैल्यू बढ़ रही है तो सीधी सी बात है हमारे पास क्या होगा, वहाँ पे हमारे पास क्या मतलब लिगेंड कैसा हो चुका है, हम स्ट्रॉन्ग मान सकते हैं, या फिर हम ऐसे बोल दें जहाँ जितनी डेल्टा की वैल्यू क्या होती है ज़्यादा होती है वहाँ हमारे पास कॉम्प्लेक्स हमेशा कैसा बनता है, लो स्पिन बनता है। हमारे पास वहाँ पे कॉम्प्लेक्स हाई स्पिन नहीं बनने वाला है, बिकॉज हमारे पास डेल्टा की वैल्यू क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है। थर्ड हमारे पास है ज्योमेट्री ऑफ कोऑर्डिनेशन एंटिटी। यहाँ हमारे पास दो बातें आती हैं, हमने टेट्रा का डिस्कस किया है और ओक्टा का। तो टेट्रा और ओक्टा में क्या रिलेशन होता है, हमारे पास ये अप्रोक्सीमेटली होता है four by nine times of delta naught. मतलब जो टेट्रा की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, फोर बाई नाइन टाइम्स आएगी किसकी वैल्यू के, ऑक्टाहेड्रल की वैल्यू के हमारे पास। तो अगला क्या बोल दिया, that is the value, delta value for tetrahedral complex is nearly, हम इसको फिफ्टी परसेंट बोल सकते हैं हमारे पास नियर बाई, बाकी ये अप्रोक्स हमारे पास क्या है फिफ्टी परसेंट, इसको हमने बोल दिया। फोर्थ हमारे पास है नेचर ऑफ लिगेंड। ये तो बात हम पहले ही कर चुके हैं। नेचर ऑफ लिगेंड में हमारे पास क्या बात आ रही है, बेसिकली जितना स्ट्रॉन्ग लिगेंड होगा, जितना हमारे पास स्ट्रॉन्ग लिगेंड होगा उतना क्या होता है, CFSE की वैल्यू क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। तो हमारे पास जो लास्ट वाले लिगेंड आए थे, जैसे हमारे पास सी एन हो गया, सी ओ हो गया, ई एन हो गया आपके पास, इन केस में हमारे पास क्या हो जाएगी, CFSE की वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। तो क्या बोल दिया, for the same metal ion having <coughs> different ligands different amount of splitting which is already हम कहाँ स्टडी कर चुके हैं स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में। जितना स्ट्रॉन्ग लिगेंड उतनी वैल्यू ज़्यादा, जितना वीक लिगेंड उतनी हमारे पास वैल्यू क्या हो जाएगी, कम होती चली जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑफ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स की किसी सॉल्यूशन में। तो आपको पता है जहाँ सॉल्यूशन आएगा वहाँ चीज़ किस में टूट जाती है, आयंस में टूट जाएगी, डिसोसिएट हमारे पास हो जाएगी। हमारे पास यहाँ पे क्या है, ये चीज़ें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है तो बहुत रेयरली टूट पाते हैं। तो क्या बोल दिया, वेरी स्मॉल एक्सटेंट हमारे पास ये टूटेंगे। डिपेंड करता है वो भी कि जो मेटल लिगेंड बॉन्ड हमारे पास बना हुआ है, जैसे यहाँ पे कॉपर ने जो अमोनिया से बॉन्ड बनाया उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, उस पर ये चीज़ें डिपेंड करती हैं।
तो हमारे पास जैसे ये कॉम्प्लेक्स दे दिया तो हमने मान लिया कि एक बहुत स्मॉल एक्सटेंट तक हमारे पास क्या हो रहा है सी you two plus में और अमोनिया में टूट गया। तो हमारे पास यहाँ पे ये चीज़ पहले क्या थी, स्टेबल थी, बड़ी मुश्किल से हमने इसको ब्रेक किया है, तो हमारे पास क्या हो गया, इसको हम क्या बोल सकते हैं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, या हम क्या बोल दिया, इनस्टेबिलिटी कांस्टेंट, क्योंकि स्टेबल से चीज़ कहाँ जा रही है, टुवर्ड्स इनस्टेबिलिटी, तो इसको हमने क्या बोल दिया, इनस्टेबिलिटी कांस्टेंट। तो वो क्या होता है, सिंपल आपको पता ही है, प्रोडक्ट डिवाइड बाई रिएक्टेंट। तो क्या आएगा, सी you two plus ammonia की पावर कितनी हो जाएगी, चार, डिवाइड बाई हमारे पास क्या आ जाएगा, रिएक्टेंट। अगर मैंने रिएक्शन कैसे लिख दी, रिवर्स लिख दी हमारे पास कि C U two plus plus this, हमारे पास ये क्या बना रहे हैं, C U N S three four whole two plus. तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, ये चीज़ें स्टेबल नहीं है, यहाँ पे ये स्टेबल हो गई इस कॉम्प्लेक्स की फॉर्म में आके, तो हम यहाँ पे क्या निकाल सकते हैं, स्टेबिलिटी कांस्टेंट वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, वही आपके पास प्रोडक्ट डिवाइड बाई रिएक्टेंट हमारे पास क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ गई। तो आपने यहाँ से एक चीज़ चेक की हमारे पास कि जो स्टेबिलिटी कांस्टेंट है वो हमारे पास रिवर्स आया है या रेसिप्रोकल आया किसका, इनस्टेबिलिटी कांस्टेंट का हमारे पास। तो स्टेबिलिटी कांस्टेंट हमने किससे लिखा था, बीटा से लिख के दिखाया, इसको हमने किससे लिख के दिखाया है, के आई से। या इसको हम ऐसे बोल सकते हैं, alternatively the stability of a complex depend किस करती है हमारे पास कि <coughs> how is the water molecules of hydrate metal ion can be replaced by ligand. कि हमारे पास जैसे हम पे M H two L N दे रखी है हमारे पास, कि मान लो वाटर के हमारे पास यहाँ पे एन लिगेंड्स हैं, पाँच हैं, छः हैं, जो भी है आपके पास डिपेंडिंग अपॉन द ज्योमेट्री। मैं यहाँ पे एक लिगेंड लेके आया तो आपको पता है जो सी एन होता है कोऑर्डिनेशन नंबर, वो तो हमारे पास फिक्स रहेगा। मान लो हमने एन की वैल्यू कितनी मान ली, छः ही मान ली, तो मैं अगर एक लिगेंड अंदर लेके जाऊँगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक वाटर कम करना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा एन माइनस वन, एक एल अंदर आ गया तो एक वाटर कहाँ चला गया बाहर। यहाँ से आप बीटा वन निकाल सकते हो, प्रोडक्ट डिवाइड बाय हमारे पास क्या आएगा, रिएक्टेंट आ जाएगा। ऐसे ही मैंने क्या किया, एक लिगेंड इसमें फिर ऐड किया, ऐसे हम बीटा टू निकाल लेंगे, बीटा थ्री, बीटा फोर। तो हमें अगर ओवरऑल स्टेबिलिटी कांस्टेंट निकालना तो हम क्या करेंगे, इन सबको मल्टीप्लाई करते हुए चले जाएंगे आपके पास। बाकी हमारे पास यहाँ से बहुत रेयरली क्वेश्चन आता है, कोई क्वेश्चन यहाँ से आपके पास आएगा नहीं। क्वेश्चन मेनली हमारे पास कहाँ से आएगा, नोमेनक्लेचर से, आइसोमेरिज्म, वीबीटी एंड सीएफटी से आएगा। और इनकी वैल्यू हम निकाल सकते हैं। अगर मान लो बीटा आपके पास आ गया, वहाँ से हम लॉग बीटा वगैरह निकाल लेंगे, और जितनी हमारे पास ज़्यादा वैल्यू आएगी लॉग बीटा की, उतना हमारे पास टेबल क्या हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स होता चला जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास इयान रूल है, ये आपके सिलेबस में वैसे नहीं है, ना ही बोर्ड्स में हमारे पास एंट्रेंस वगैरह के लिए है, तो मैं क्लास में आपको बाद में डिटेल में करवा दूंगा आपके पास ये कैसे आपको ये चीज़ें करनी है। नेक्स्ट हमारे पास है मेटल कार्बोनिल्स। ये क्या होते हैं, हमारे पास हमारे पास एक लिगेंड आता है सीओ, जो हमारे पास क्या होता है, बल्कि काफ़ी स्टेबल लिगेंड होता है। तो जब भी ये कंबाइन करेगा किसी मेटल आयन से और वहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स बनाएगा उनको हम क्या बोलते हैं, मेटल कार्बोनिल्स बोलते हैं। तो क्या बोल दिया सिंपल सा कि कोई भी हमारे पास ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है जिसमें सीओ प्रेजेंट है एज ए लिगेंड, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सिंपली मेटल कार्बोनिल कंपाउंड बोलते हैं। जैसे N I C O four हो गया, F E C O five हमारे पास हो गया।
तो यहाँ पे चीज़ें क्या हैं बेसिकली कि हमारे में जो बॉन्डिंग होती है वो हमें कैसे करनी है, क्या बॉन्डिंग यहाँ पे आएगी। तो हमारे पास बॉन्डिंग कुछ इस तरह से आएगी कि मेटल है, कार्बन है, ओ है हमारे पास। यहाँ पे इन्होंने जो बॉन्डिंग की है उसको हम कि यहाँ पे दो चीज़ें आती हैं कि इसमें दोनों सिग्मा और पाई करेक्टर हमारे पास दोनों आएँगे। अब सिग्मा बॉन्ड कौन बनाएगा और पाई बॉन्ड कौन बनाएगा वो हमारे पास बातें डिस्कस करने वाली हैं कि मेटल कार्बन के बीच में जो ये सिग्मा बॉन्ड बना हुआ है, ये सिग्मा बॉन्ड कैसे बनता है? ये बनता है donation of lone pair of electron on carbon atom into vacant d. हमारे पास कार्बन के पास जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन था वो हम मेटल के जो वैकेंट डी है उसमें क्या कर रहे हैं, उसको डोनेट कर रहे हैं। तो वहाँ से जो बॉन्ड बनेगा उसको हमने क्या बोल दिया, बेसिकली सिग्मा बॉन्ड बोल दिया। और जो सिग्मा बॉन्ड है हमारे पास, दूसरा हमारे पास क्या आएगा, जो पाई बॉन्ड बन रहा है हमारे पास, ये पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड आ रहा है, ये कहाँ से बनेगा? ये बनता है हमारे पास बेसिकली जो पाई बॉन्ड बन रहा है वो हमारे पास बनेगा donation of electron from a filled, F I double L बताइए, फील्ड मेटल हमारे पास जो उसका भरा हुआ है मेटल का, filled metal d orbital into vacant antibonding pi star of C O. मतलब हमारे पास जो यहाँ पे पाई बॉन्ड आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है कि मेटल का जो फील्ड हमारे पास मेटल में जो भरा हुआ कौन सा है, डी ऑर्बिटल है, वहाँ से इलेक्ट्रॉन हमने लेना स्टार्ट किया और उसको हम कहाँ लेके जा रहे हैं, जो कार्बोनिल का हमारे पास पाई स्टार एंटीबॉन्डिंग खाली होगा। आप समझ सकते हो पाई स्टार एंटीबॉन्डिंग खाली कैसे होगा। सी ओ की हम बात कर रहे हैं, सी में इलेक्ट्रॉन होते हैं छः, ओ में कितने आएँगे आठ, तो आठ और छः कितने हमारे पास चौदह इलेक्ट्रॉन हो गए। तो आपको ध्यान होगा केमिकल बॉन्डिंग का हम अकॉर्डिंग टू एम क्या पढ़ते हैं, sigma one S two, sigma two S two. तो वहाँ पे हमारे पास क्या आएँगे, इसके पाई स्टार वाले खाली पड़े होंगे। तुम्हारे पास पाई स्टार वाले जो वैकेंट पड़े हुए हैं उसमें इलेक्ट्रॉन कहाँ से जा रहा है, मेटल का जो फील्ड है डी ऑर्बिटल, वहाँ से हम वहाँ पे क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वहाँ से हमारे पास क्या आएगा, पाई करेक्टर। तो ये पूछ लेते हैं हमारे पास कि सिग्मा बॉन्ड कहाँ से आ रहा है, पाई बॉन्ड करेक्टर हमारे पास कहाँ से आएगा। तो आपके पास जो लिगेंड्स होते हैं जैसे सी ओ हमारे पास हो गया, एन ओ प्लस हो गया, सी एन माइनस हो गया, जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं फ्रॉम मेटल उनको हम क्या बोलते हैं, पाई एक्सेप्टर या पाई एसिड लिगेंड्स भी बोल सकते हैं। लास्ट हमारे पास ये पार्ट है application part of coordination compound, जो हमारे पास मेटलर्जिकल सेपरेशन हमारे पास ये चैप्टर हमारे ये जो टॉपिक हमारे पास था किसमें आ चुका है, पहले मेटलर्जी में आ चुका है। बाकी ये टॉपिक पूरा हमारे सिलेबस से कट ऑफ कर दिया गया है। मेटलर्जिकल हमारे पास सेपरेशन जैसे आ गया, क्वांटिटिव एनालिसिस हमारे पास कि कहाँ कहाँ इसका यूज़ करते हैं, उसके अलावा क्वालिटेटिव हमारे पास एनालिसिस का पार्ट है, मेडिसिनल केमिस्ट्री हमारे पास जो सिस्प्लेटिन वगैरह होता है उसको हम यूज़ करते हैं ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर वगैरह में, ए को हम कहाँ यूज़ करते हैं, कॉपर वगैरह को, आयरन वगैरह को कहाँ यूज़ करते हैं। बायोलॉजिकल में जैसे हमने बात कर ली, जो हेमोग्लोबिन होता है उसमें जो रेड पिगमेंट होता है हमारे पास, जो कैसे एक्ट करता है एज ए ऑक्सीजन कैरियर, उसमें मेन वो क्यों होता है, because of F E two plus होता है। जो पिगमेंट हमारे पास रेस्पॉन्सिबल किसके लिए होता है, फोटोसिंथेसिस के लिए, वो कौन होता है, क्लोरोफिल। और जिसमें हमारे पास कौन सी मेटल आएगी, एम जी टू प्लस आएगी हमारे पास। विटामिन बी ट्वेल्व हमारे पास कौन सी मेटल होती है, इसमें हमारे पास कौन मेटल कौन सी आएगी, कोबाल्ट। तो ये सब बातें हमारे पास आपको वैसे एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आप पढ़ सकते हो, हमारे पास नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से कर सकते हो। बाकी हमारे पास सिलेबस से क्या कर दिया गया है, इन चीज़ों को रिमूव कर दिया गया है। तो आप इसको यहाँ तक ये पूरा चैप्टर हमारे पास हो गया है। इसकी एन सी हमने साथ साथ सोल्व कर ली है, जिसने नहीं की है वो अपनी एन सी सोल्व कर लेना और इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर लें। Till take care, stay blessed, stay at home, bye.